स्क्रीन पर तो आपने वेज करी रेसिपी तो देखी ही होगी, बट आपने ये भी सोचा होगा वेज करी बना है तो बना है कैसे। तो चलिए आज हम बनाते हैं वेज करी जो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी भी होता है। अगर आपके पास मेहमान आए हों, अगर आप कुछ डिफरेंट तरीके से बनाना चाहते हैं तो आपके लिए ये रेसिपी बहुत ही यूजफुल होने वाला है। तो चलिए रेसिपी की ओर बढ़ते हैं। सबसे पहले आपको soyabean लेना है। soyabean को आपको पानी से धुल लेना है। फिर आपको गैस की फ्लेम पर रख देना है पानी एक गिलास। एक गिलास पानी डालने के बाद जब उसमें उबाल आने लगेंगे, फिर यहाँ पर आपको ऐड करना है जो soyabean आपने धुल के रखा था ना, वो soyabean को इसमें डाल देना है। फिर इन्हें चम्मच की सहायता से या फिर आप किसी और की सहायता से इनको अच्छे से मिला लेंगे और दो तीन मिनट तक इनको अच्छे से पका लेना है। अब देखिए ये जब बहुत ही आप इनको हाई फ्लेम पर पकाएंगे और फिर इन्हें रेस्ट होने देंगे या थोड़ा ठंडा होने देंगे। फिर इन्हें मिक्सी जार में अच्छे से पीस लेंगे, थोड़ा सा पतला। पीसने के बाद आप इन्हें एक कटोरी में निकाल लेंगे अलग से। अब इस कटोरी में जो soyabean आपने पीसा हुआ था उसमें डालेंगे एक चुटकी नमक, अपने अनुसार डाल दीजिएगा, और एक कप बेसन डालना है इसमें। और बेसन डालकर आप इसे अच्छे से आटे के जैसे गूँथ लेंगे। गूँथने के बाद इनको रेस्ट पर रख देना है। तब तक यहाँ पर और मसाले की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर प्याज, हरी मिर्च, लहसुन और राई ले लिया है। राई आप थोड़ा सा ज़्यादा लेंगे तो इनका जो टेस्ट है ना, मछली में वैसे राई तो बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है, बहुत ही अच्छा होता है। अगर आपके पास पीला राई नहीं है तो यहाँ आप काला राई ले सकते हैं। फिर इसे मिक्सी जार में पीस लेंगे। ये देखिए मैंने पीस लिया है। और बाकी जो आपने इनका डो बनाकर तैयार रखा था उन्हें रेस्ट पर। अब चलिए इनका भी अच्छे से मछली के अकॉर्डिंग इनका शेप दे देते हैं। तो इन्हें आप लेंगे और अपनी उंगली की सहायता से इनको थोड़ा सा चिपटी जैसे बनाएंगे और फिर इनमें आपको होल कर देना है। आप होल चाहें तो उंगली से कर दें या फिर आप किसी भी पेन या पेंसिल की सहायता से यहाँ पर होल कर सकते हैं, क्योंकि इनका शेप जो है ना मछली के जैसे ही दिखता है। अब इन्हें स्टीम करना है तो मैंने यहाँ पर पानी रख दिया था गर्म होने के लिए और एक बर्तन रख देंगे स्टीम वाला और इसके ऊपर जो आपने मछली का आकार बनाया था ना उसे रख देंगे। और ये रेसिपी अगर आपने अभी तक ट्राई नहीं की है तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बनने के बाद ना ये बहुत ही अच्छा होता है, बहुत ही अच्छा लगता है। आप पहचान ही नहीं पाएंगे कि ये मछली है ये या फिर soyabean से बनाया गया ये मछली का है। स्वाद में बिल्कुल डिफरेंट नहीं आएगा, बहुत ही अच्छा लगता है। फिर क्या आप इसको उतार लेना है दो तीन मिनट के बाद पका के। फिर इसमें कढ़ाई में डालेंगे तेल और तेल में इन जो मछली का शेप आपने बनाया हुआ था, इनको आपको फ्राई कर लेना है। यहाँ पर आप अगर सरसों का तेल में ही इनको फ्राई करें तो इनका टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा आता है। तो आप रिफाइंड ऑयल ना करके आप यहाँ पर सरसों का तेल भी ऐड करें। तो इनको अच्छे से फ्राई कर देंगे लाल होने तक, इधर उधर से पलट करके, और एक भी तरफ कच्चा ना रहे, थोड़ा सा हल्का लाल ही आपको इन्हें फ्राई करना है। तो देखिए ये लाल हो चुके हैं। अब इनको एक थाली में हम अच्छे से निकाल लेंगे। निकालने के बाद तेल अगर आपका ज़्यादा हो तो तेल भी निकाल, इसको थोड़ा सा, क्योंकि आपने फ्राई तो कर ही लिया है तो ज़्यादा तेल इसमें नहीं डालना है। जीरा और जो मसाला आपने पीसा हुआ था उसको डाल देंगे। फिर यहाँ पर मैंने धनिया पाउडर और मिर्च पाउडर, हल्दी डाल देना है। और जब मसाले आपके अच्छे से भुन जाएंगे तो आप यहाँ पर पानी डाल देंगे। और ध्यान रहे नमक तो आपने उसमें डाला ही हुआ था, तो यहाँ पर थोड़ा सा अपने अनुसार नमक डालें, थोड़ा कम नहीं तो ज़्यादा हो सकते हैं नमक। फिर आपके फ्राई किए हुए यहाँ पर soyabean को डाल देना है। तो बनकर तैयार है, देख सकते हैं। दो तीन मिनट तक इसको पका लेंगे, थोड़ा सा गाढ़ापन आ जाए। तो देखिए ये बनकर तैयार हो गए एकदम। अगर ये मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए। और मेरी वीडियो ये रेसिपी कैसी लगी आपको तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और बहुत ही मेहनत लगे हैं ये रेसिपी को बनाने में, तो फ्रेंड एक लाइक तो ज़रूर कर दीजिएगा आप। और कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा कि मैं अगला रेसिपी कौन सा लेकर आऊँ। तो देखिए एक बार रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। तो मिलते।